प्यारे बच्चों, आइए हम सब हिंदी भाषा सेतु के अंतर्गत कक्षा सात, पाठ तीन, परीक्षा पाठ का अध्ययन करेंगे। यह पाठ मुंशी प्रेमचंद द्वारा रचित कहानी है। इस कहानी में लेखक ने, ने यह बताने का प्रयास किए हैं कि व्यक्ति की महानता उसके बड़ी बड़ी उच्च उपाधियों तक ही सीमित नहीं, वरन उसके अंदर नैतिक गुणों का होना भी आवश्यक है, ताकि वह देश, काल एवं परिस्थिति के अनुसार समाज कल्याण, देश हित में उच्च एवं निम्न स्थितियों को ध्यान में रखकर निर्णय लेने की उत्कंठा हो तथा व्यक्ति के जीवन का रचनात्मक विकास हो सके। मुंशी प्रेमचंद जी परीक्षा नामक कहानी में विद्वता के अतिरिक्त नैतिक गुणों का महत्व दिखाए हैं। रियासत के दीवान पद दीवान पद हेतु उम्मीदवारों की किस प्रकार परीक्षा ली लेते हैं। आगे कहानी का सारांश इस प्रकार है कि देवगढ़ राजा के दीवान सरदार सुजान सिंह रियासत की सेवा करते करते चालीस साल बिता देते हैं। अब स्वयं को सेवा भक्ति में असमर्थ महसूस करने लगे। इसी आशय से राजा से निवेदन करते हैं कि राजकाज अब संभालने की शक्ति मुझमें नहीं रह गई है। चूँकि राजा अपने अनुभवशील और नीति कुशल दीवान का आदर करते थे तो राजा प्रार्थना स्वीकार कर लेते हैं। किंतु एक शर्त रखते हैं कि रियासत के लिए नया दीवान उन्हीं को खोजना पड़ेगा। अब आ, <clears throat> अब आगे दीवान दूसरे दिन देवगढ़ के लिए एक सुयोग्य दीवान की आवश्यकता है, ऐसा विज्ञापन निकालें और एक महीने तक उम्मीदवारों के रहन सहन आचार विचार की देखभाल की जाए। जो परीक्षा में सही उतरेंगे वे इस उच्च पद पर सुशोभित होंगे। इस विज्ञापन में मुल्क में हलचल पैदा हो गई। लोग अपना भाग्य आजमाने देवगढ़ आने लगे। प्रत्येक व्यक्ति अपने अपने जीवन को बुद्धि द्वारा अच्छा दिखाने का प्रयास करता है। और बूढ़ा सुजान सिंह जो जौहरी एक किनारे बैठा सब देख रहे थे कि इन बगुलों में हंस कहाँ छिपा है। एक नए ज़माने के लोगों ने हॉकी मैच खेलने का प्रस्ताव रखा।
कोर्ट बन गया, खेल शुरू हुआ। देवगढ़ में यह खेल बड़ा निराला था। संध्या तक खेल का निर्णय नहीं हो पाया। अंधेरा होने लगा था। दूसरी तरफ़ खेल मैदान से जरा हटकर एक नाला था। लोगों को उसी नाले के रास्ते जाना होता था। खिलाड़ी लोग अभी दम ले रहे थे कि एक किसान की अनाज से भरी गाड़ी नाले में फंस गई। किसान पूरा प्रयास किया, लेकिन नहीं निकला। लोग देखकर चले जाते थे। इसी बीच खिलाड़ी उधर से गुजर रहे थे, पर वे सहायता नहीं किए। किसान भी कुछ नहीं बोला, परंतु उसी समूह में एक व्यक्ति यह दृश्य देखकर किसान की मदद करते हुए गाड़ी को कीचड़ से निकाला। इस व्यक्ति को हॉकी से खेलते समय पैर में चोट भी लगी थी और लड़खड़ाकर भी चल रहा था। फिर भी बुद्धि के साथ साथ नैतिक कर्तव्य का पालन किया। जो किसान थे, वो कोई और नहीं, बल्कि दीवान सुजान सिंह थे, जो भरे दरबार में घोषणा की कि जो पुरुष स्वयं जख्मी होने पर भी एक गरीब किसान की भरी हुई गाड़ी को दलदल से निकालकर नाले के ऊपर चढ़ाए, उसके हृदय में साहस, आत्मबल और उदारता का निवास है। ऐसा व्यक्ति गरीबों को कभी नहीं सताएगा। उसका संकल्प दृढ़ है। वह भले धोखा खा जाए, परंतु दया और धैर्य के मार्ग से कभी न हटेगा। इस प्रकार की परीक्षा से योग्य व्यक्ति की घोषणा कर दीवान पद को सुशोभित किया। अतः इस कहानी से हमें यह शिक्षा मिलता है कि व्यक्ति के पद एवं योग्यता के साथ साथ उसमें उदारता, आत्मबल और साहस भी होनी चाहिए। बच्चों, इस कहानी को हम भेज रहे हैं। ध्यानपूर्वक पढ़िएगा और कहानी को ध्यानपूर्वक पढ़कर अभ्यास कर करने का प्रयास करेंगे। जहाँ कहीं नहीं समझ में आया, पूछ लेंगे। बहुविकल्पीय प्रश्न है, इसको थोड़ा नोट कर लीजिए।
इसमें पहला क्वेश्चन है, देवगढ़ के दीवान का नाम क्या था? आंसर है सुजान सिंह। दूसरा प्रश्न है, दीवान की नियुक्ति के लिए कैसे सूचना दी गई? तो इसका उत्तर है विज्ञापन निकालवा कर। तीसरा प्रश्न है, किसान की गाड़ी क्यों फंस गई थी? ऊँची चढ़ाई थी, गाड़ी लदी हुई थी, कीचड़ अधिक था, तीनों कारण थे। चौथा प्रश्न है, किसान के भेष में कौन था? दीवान सुजान सिंह थे। पांचवा क्वेश्चन है, इस कहानी के लेखक कौन है? तो प्रेमचंद जी। लघु उत्तरीय प्रश्न लिखने का प्रयास करेंगे। परीक्षा कहानी किस पद के लिए परीक्षा ली गई थी, लिखने का प्रयास करिए। और इधर ऐसे स्पष्ट जो भी अभ्यास कर रहे हैं इसको पूरा करिएगा। प्रेमचंद का जीवन परिचय भी लिख लेंगे और याद भी करेंगे। धन्यवाद।